नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। और दोस्तों, यूनिट नंबर दो का ये अंतिम वीडियो है अपना, और यूनिट नंबर एक अपनी कंप्लीट हो चुकी है। यूनिट एक और दो के जितने भी वीडियोज़ हैं, सारे वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के reet psychology नाम से एक प्लेलिस्ट का लिंक है, वहाँ क्लिक कीजिएगा, आपको हमारे सारे वीडियो जो हैं वो मिल जाएंगे। साथियों, यूनिट नंबर दो अधिगम, अभिप्रेरणा और चिंतन, ये तीन टॉपिक थे, तीनों के तीनों कंप्लीट करवा दिए हैं। जहाँ पे अधिगम से संबंधित चौदह वीडियो बने थे, तीन वीडियो बने थे अभिप्रेरणा के और एक वीडियो बना था चिंतन का। इस प्रकार अभी तक अट्ठारह वीडियो टोटल बन चुके हैं। ये अपना उन्नीसवां वीडियो है यूनिट नंबर दो का, और इसके बाद एक मैं टेस्ट लूँगा आपका, जिसमें जो अपना बीसवां वीडियो होगा और बीस तीस परसेंट उसमें मैं रखने की कोशिश करूँगा यूनिट नंबर दो से। ठीक है साथियों, तो इस वीडियो में अपन उन टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो अपने यूनिट नंबर दो से संबंधित हैं। बार बार ये शब्द प्रयोग में लिए गए हैं यूनिट नंबर दो में। तो एक तो संप्रत्यय शब्द है, इसके अलावा अधिगम में जो अधिगम जो अक्षमता होती है उससे संबंधित वैसे तो मैंने पूरा एक वीडियो बना दिया, डिटेल वीडियो, लेकिन उसके अलावा भी कुछ शब्द और हैं वो भी आज मैं लेकर के आया हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, यहाँ से एक आधा प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है, इसलिए ज़रूर देखें वीडियो को। तो संप्रत्यय कॉन्सेप्ट बच्चों के लिए क्या होता है, क्योंकि अपने अपन बच्चों को ही पढ़ाएंगे और बच्चों बाल मनोविज्ञान ही अपन पढ़ रहे हैं, तो बच्चों के संदर्भ में कॉन्सेप्ट क्या है यही अपने को पढ़ना है। साथियों देखिए, वस्तुओं के सामान्य गुणों के आधार पर बालक के मन में बनने वाले मानसिक प्रतिरूप को संप्रत्यय कहते हैं। मानसिक प्रतिरूप एक प्रकार से प्रतिमान बोलते हैं इसको, कि वस्तुओं के सामान्य गुणों के आधार पर बालक के मन में बनने वाले मानसिक प्रतिरूप को ही क्या कहते हैं, संप्रत्यय कहते हैं। बालकों में संप्रत्यय की विशेषताएं क्या होती हैं? देखिए साथियों, बालकों में संप्रत्यय की विशेषताएं, पहली जो विशेषता है वो क्या है, बालकों में संप्रत्यय व्यक्तिक होते हैं, यानी प्रत्येक बच्चे का संप्रत्यय कॉन्सेप्ट एक प्रकार से अलग होता है। ठीक है, संप्रत्यय निर्माण का एक निश्चित पैटर्न इसमें होता है। बालकों में संप्रत्यय सामान्य से विशिष्ट की ओर होते हैं और ये श्रेणीबद्ध होते हैं और अपरिभाषित होते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ज़्यादा कोई रटने की आवश्यकता नहीं है। बालकों में जो कॉन्सेप्ट है उसकी विशेषता क्या, बच्चे कॉन्सेप्ट किस प्रकार से बनाते हैं, तो व्यक्तिक होते हैं, प्रत्येक बच्चे का कॉन्सेप्ट अलग अलग होता है, श्रेणीबद्ध होते हैं, अपरिभाषित होते हैं और एक निश्चित पैटर्न, एक निश्चित पैटर्न में हो गए, जाहिर सी बात है श्रेणीबद्ध और एक निश्चित पैटर्न एक ही बात है। बालकों में संप्रत्यय सामान्य से विशिष्ट की ओर होते हैं, तो ये भी आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। तो कॉन्सेप्ट क्या है और इसकी विशेषताएं क्या हैं बालकों के लिए, बालकों में, तो ये सारी बातें उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अब डिस्कस कर लेते हैं अपन बालकों में संप्रत्यय निर्माण की प्रक्रिया क्या है। सबसे पहले देखिए, बालक संप्रत्यय निर्माण की शुरुआत तब से होती है, बालक में, यहाँ पे में और आएगा, बालक में संप्रत्यय निर्माण की शुरुआत तब से होती है जब उद्दीपकों में विभेद करना सीख जाता है। उद्दीपक यानी जैसे भूख के लिए भोजन है वो उद्दीपक है, और प्यास के लिए पानी है वो भी उद्दीपक है। तो भोजन किसके लिए उद्दीपक है और पानी किसके लिए उद्दीपक है, इसका विभेद जब करना बच्चा सीख जाता है तब बच्चे में संप्रत्यय निर्माण करने की काबिलियत आती है। बालक में भाषा सीखने से पूर्व ही संप्रत्यय निर्माण प्रारंभ हो जाता है। जाहिर सी बात है, बच्चे को पानी और दूध के बारे में पता होता है, भोजन और पानी के बारे में भी पता होता है। जब उसे बोलना नहीं आता है लेकिन फिर भी उसको इस चीज़ के बारे में पता होता है। ठीक है, तो संप्रत्यय निर्माण की जो, जो शुरुआत है संप्रत्यय निर्माण का, वो भी बच्चा अगर बोलना सीखेगा नहीं उससे पहले ही, जब तक बच्चा बोलना सीखेगा उससे पहले ही संप्रत्यय निर्माण की काबिलियत उसमें आ जाती है। परस्पर तुलना एवं वर्गीकरण, ठीक है, और फिर सामान्यीकरण। प्रक्रिया क्या है, यानी कि प्रक्रिया यही है कि पहली बात तो बच्चे में जो है उद्दीपकों में विभेद करना आना चाहिए। वो अगर आ गया तो उसके बाद बच्चा तुलना करेगा, परस्पर तुलना एवं वर्गीकरण करेगा, ये ये किसके लिए आपका उद्दीपक है, ये किसके लिए उद्दीपक है, वर्गीकरण कर लेगा और फिर सामान्यीकरण कर लेगा कि भोजन जो है वो भूख को मिटाएगा और पानी जो है वो प्यास को मिटाएगा। तो इस प्रकार से संप्रत्यय निर्माण जो है वो एक प्रकार से अपने अंदर होता है। ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। और आज के वीडियो में अपन ने संप्रत्यय निर्माण को पढ़ना था, वह अपन ने पढ़ लिया है। आगे अपन जो है इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे, आगे अपन पढ़ेंगे जो अधिगम संबंधी विकृतियां हैं उनके बारे में। ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूँ इतनी बातें अच्छी प्रकार से समझ में आ गई होंगी। संप्रत्यय निर्माण क्या है, संप्रत्यय है क्या, एक प्रकार से जो बच्चों में दिमाग में जो चीज़ यानी कि गुणों के आधार पे कोई मन में जो प्रतिरूप बन जाता है, जैसे शक्तिमान के गुणों के आधार पे शक्तिमान का प्रतिरूप बच्चों के अंदर छिप गया तो वो शक्तिमान जो है वो प्रतिमान हो गया एक प्रकार से बच्चों के लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो संप्रत्यय क्या है क्या नहीं है इसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए था और यहाँ से प्रश्न भी बन सकता है, इसलिए आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता दिया। अब यहाँ पे जो ये जो पार्ट है मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये शब्द जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट शब्द हैं साथियों, इनको ध्यान में आपको रखना ही है। पहला है पठन विकृति, इसको बोलते हैं डिसलेक्सिया। शब्दों को पढ़ना पढ़ न पाना, वाचन न कर पाना, पहचान न कर पाना, ये होता है पठन विकृति यानी डिसलेक्सिया। डिसग्राफिया किससे संबंधित है? लेखन विकृति से संबंधित है। वैसे बता चुका हूं मैं इनके बारे में, सबके बारे में, लेकिन इसमें कुछ शब्द ऐसे हैं जो नहीं बताए हैं मैंने आपको, वो देख लेने आपको। डिस्कैलकुलिया गणित विकृति है, यानी कि जिसको गणना करना नहीं आता उसको बोल देंगे डिस्कैलकुलिया की समस्या इसको। अफेसिया हकलाना या तुतलाना, जिसको भाषा विकृति के अंदर आता है। और फिर बुलिमिया, भोजन ग्रहण करने संबंधी अगर विकृति है किसी बच्चे में तो वो बुलिमिया से ग्रस्त है। डिमेंशिया, तर्क न कर पाना, चिंतन स्मरण शक्ति का कमजोर होना, ये क्या है? डिमेंशिया है। फिर है कम आयु में वृद्धावस्था के लक्षण, ये है प्रोजेरिया। कम आयु में जो है वृद्धावस्था के लक्षण अगर दिखाई देने लग जाएं तो वो प्रोजेरिया से ग्रसित होगा। फिर है अलेक्सिया, सीखने में असमर्थ होना, ये क्या है? अलेक्सिया है। फिर है गति कौशल विकृति अगर किसी में है, दौड़ा नहीं जा रहा है, कोई और समस्या है, बोलने में समस्या है, डिफेजिया उसको बोलेंगे। लेखन व गणित संबंधी दोनों अगर दोष एक साथ आ जाएं, देखिए लेखन संबंधी विकृति को डिसग्राफिया बोलते हैं और गणित संबंधी विकृति को डिस्कैलकुलिया, लेकिन लेखन और गणित विकृति दोनों एक साथ हो जाएं तो उसको बोलेंगे डिस्प्रेक्सिया। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है शब्द, इम्पोर्टेंट इसलिए भी हैं क्योंकि एग्जाम में 2018 reet 2018 में साथियों इनसे प्रश्न आए हुए हैं। 2018 में यहाँ से प्रश्न आ गया था रीट के एग्ज़ाम में, इसी प्रकार की कोई बता दिया कि ये इस प्रकार की समस्या तो कौन सी विकृति के अंतर्गत आएगा, या विकृति का शायद नाम दिया था उसके बारे में बताना था कि कौन सी समस्या, तो reet 2018 में प्रश्न आया हुआ है, आर टेट बारह में आया हुआ है, सी टेट में भी आता आते रहते हैं। तो कहने का मतलब यही है कि अधिगम असमर्थता के जो जितने भी शब्द हैं इससे संबंधित वो सारे अपने को करने हैं। वैसे मैंने 20-22 शब्द आपको उस दिन बताए थे और 8-10 आज भी बता दिए हैं, तो इनको आपको ध्यान में रखना है, एक अलग पेज पे लिख लेना है, असमर्थता वाले में ही इसको ऐड कर लेना, और संप्रदाय क्या होता है वह भी अपन ने डिस्कस कर लिया। और इसी के साथ साथियों यूनिट नंबर 2 जो है वो कंप्लीट होती है। अब यूनिट नंबर 2 में कुछ नहीं बचेगा, आपकी यूनिट जो 1 है, यूनिट 1 कंप्लीट हो चुकी है, यूनिट 2 जो है वो भी आज कंप्लीट हो चुकी है। सिर्फ इसमें क्या रहा है आपका, एक वीडियो बनाऊंगा मैं, टेस्ट का वीडियो अपना बनेगा। टेस्ट का वीडियो वो अभी नहीं बनाया है, वो अपन कल बना लेंगे, टेस्ट कल हो जाएगा आपका। उसके बाद यूनिट नंबर 2 कंप्लीट है। इसके बाद अपन यूनिट नंबर 3 स्टार्ट करेंगे और फिर 4 और उसके बाद में जो है यूनिट नंबर 5 अपनी आ जाएगी। ठीक है साथियों, और इसी के साथ सिलेबस भी अपना फिर हो जाएगा, तो किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है।
सारा सिलेबस आपको करवाऊंगा। ऑलरेडी मैं आपको साइंस मैथ वालों के लिए सारा सिलेबस हो गया, साइंस और मैथ्स जो है दोनों करवा चुका हूँ। हिंदी आपकी ऑनलाइन करवा चुका हूँ, संस्कृत करवा चुका हूँ। एसएसटी जो है वो कोशिश करेंगे हो पाए, वैसे आधी से ज़्यादा एसएसटी करवाई है और भी करवाने की कोशिश करेंगे। तो सारे सब्जेक्ट आपको हमने पढ़ाए हैं यहाँ पे, किसी प्रकार का जो है दिक्कत आपको नहीं आए यही कोशिश की है और इसी प्रकार की कोशिश आगे रहेगी। तो चैनल के ऊपर जो भी बंदा नया है और हमारा मैटर जिसको पसंद आया हो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को प्रेस करने के बाद जो ऑल नोटिफिकेशन का निशान आता है उसको क्लिक करें ताकि हमारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं। ठीक है साथियों, वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।